ग्राम पंचे चिक्टी आवर्ड में स्कुल की शिकायत मिलने पर सरपंच और उप सरपंच स्कुल पहुचे जहां बच्चों को मैन्यू के अनुसर खाना नहीं दिया जा रहा था। भूके बच्चे पानी की डाल खाकर ही घर चले जाते हैं। विध्यार्तियों को मध्यान भोजन में सिर्फ पानी वाली डाल खिलाई जा रही है जिसका पंचनामा बनाया गया है। धरमपुरी से सुनिल वासकले की रिपोर्ट। तो पानी का थोड़ा सा घर गिरती बारी से तो उद्वन के लिए बेड़ गए बोजन की युस्ता देकी तो इसमें क्या है कि आज डाल और रोटी का लिखा हुआ था इसके मध्यान बोजन का लेकिन इसमें एक चमच में पूरा अपने खाली में डाल निकाली तो उसमें पान पानी था दाल का तो नामी नहीं था एक से दो दाने निकले दाल में उसका आमने सरपन साब और पंचम पर मिलके उसमें भोजन भी कि आमने तीन-चार लोगों ने याने पंचायत की पूरी टीम आई थी है विवरन था रोड का रोड देखने के लिए तो यहां जो बच्च कई दिनों से सिकायत आ रही थी कि बच्चों को ठीक से भोजन नहीं मिल रहा है तो हम खुद आज भोजन के लिए हम इसकुल में आये थे सरपन जी में कुद उसमें सिर्फ दो दाल निकली एक सरपन जी ने खाई एक दाल का टुकडा मेने खाया और बाकी दाल के जो पानी था उससे हमारे पंची जनों ने भोजन करा यह हमारे ग्राम पंचा चिक्टिया और धानी के अंतरगत यह जो इसकूल है यहां की हानद क्या नाम क्या भी आपको अवल सिंग पावार इसी गाओं की निवासी आज आज आप यहां इसकूल में आए भोजन का निरक्षन करा तो क्या देखने को मिले आपको बोजन के इसमें सर इसमें लिखावा है दाल और रूटी सब्जी जी अना हरी सब्जी तो थी नहीं दाल ingi जान के आज तो दाल में केवल पानी पानी दाल तो ही नहीं तो दाल की मातरा नहीं यह बिलकुल जिरो बैटे-जिरो एक चम्बश्वें दो दाल के दानें निकले आपके साथ सरफंज अभी आये थे सरफंज सब्कूश ओप्सरपन्च भी था और गाओं के पंच भी थे हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइपोन को दबाना बिल्कुल भी ना भुलें